देखिए बात करेंगे temperature क्या होता है और heat क्या होती है। Heat अलग बात होती है, heat के बारे में बाद में बात करते हैं। Temperature क्या और heat क्या है, जरा समझने की कोशिश करिएगा, सावधान। हमने आपको एक छोटा सा ग्लास दिया और उस ग्लास में हमने पानी भर दिया। पानी बहुत ज़्यादा इसमें आ रहा है, 250 एम एल आया होगा, ठीक है। और हमने आपको बड़ा सा टब दिया, ठीक है, और इसमें हमने देखो ये यहाँ तक पानी भरा है, इसमें इतना पानी भर दिया और इसको भरने में कम से कम इसमें मान लेते हैं 10 लीटर पानी, 5 लीटर पानी तो आया होगा, बड़ा सा टब दिया हमने, ठीक है। हमने इसको गर्म किया, इसको भी गर्म किया, सेम बर्नर लगा हुआ है, बर्नर नहीं दिख रहा लेकिन हमारी जैसी आर्ट है वैसे तो लगेगा, सेम बर्नर लगा हुआ है, ठीक है। हमने देखा कि एक मिनट के अंदर ये बॉयल होने लगा और इसको हमने 5 मिनट तक गर्म किया, लेकिन आप हाथ डाल के देखो तो आपको आराम से उसको एक तो महसूस ही नहीं होगा, और महसूस होगा तो हल्का हल्का कुछ महसूस होगा। अब बताइए इन दोनों में heat किसके पास ज़्यादा है? हम्म, heat किसके पास ज़्यादा है? Heat इसके पास ज़्यादा है लेकिन temperature इसका ज़्यादा है, यानी heat, अब जरा समझिएगा दूसरी बात, अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं ऐसे, ठीक है, मतलब ऐसे जोड़ दूं तो आप देखेंगे कि ये temperature यहाँ अपनी heat यहाँ ट्रांसफर कर देगा। एक मिनट, अगर इसको आप इसमें मिला दीजिए तो पानी को गर्म कर देगा, ये नहीं गर्म कर देगा। अगर ये उबलता हुआ पानी गिलास भर है, 250 ग्राम लिए टहल रहे हैं और डाल रहे हैं 5 लीटर में, लेकिन इसको गर्म कर सकते हैं नहीं? अरे भाई 1 लीटर कुछ तो गर्म करेगा। ये उबलता हुआ पानी यहाँ डालोगे तो इसका temperature बढ़ा देगा ना, इसकी heat बढ़ा देगा ना, ये बढ़ा सकता है इसकी heat, तो कम कर देगा जा करके। तो इसके पास heat ज़्यादा थी, heat ज़्यादा थी इसके पास, यानी लेकिन heat ट्रांसफ़र कर दी इसने अपनी। इसका मतलब heat ट्रांसफ़र होना किस पर डिपेंड करता है? Temperature पर डिपेंड करता है। तो temperature वो करेक्टर होता है किसी बॉडी का जो उसकी हॉटनेस या कोल्डनेस को डिसाइड करे, पहली बात तो, और जो फ्लो ऑफ heat को डिसाइड करे। Heat इसके पास ज़्यादा है, heat इसके पास ज़्यादा है, लेकिन ट्रांसफ़र ये कर रहा है, नहीं समझे? तो temperature का मतलब होता है कि एक तो ये डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस को बता, बताता है। दूसरी बात, अगर कहीं पर heat ट्रांसफ़र होगी तो वो हायर temperature से लोअर temperature के बीच ट्रांसफर होगी। मतलब temperature वो करेक्टर होता है जो फ्लो ऑफ heat की डायरेक्शन को डिसाइड करता है। समझ में आया कि temperature क्या होता है? तो लिखिए temperature के बारे में। Temperature is the degree of hotness, temperature is the degree of hotness. अब एक्चुअली अगर हम वीडियो बना रहे हैं तो केवल यूट्यूब के लिए, तो हम लिखते पूरी चीज़ यहाँ पर। अब सामने कोई स्टूडेंट बैठा है, हम लिखें यहाँ पर, घंटा भर लगेगा, पता चला हमारी तो राइटिंग बड़ी अच्छी है। The temperature is the degree of hotness और coldness of a body.
और कोल्डनेस ऑफ ए बॉडी। मतलब ज्यादा हॉट का मतलब ये नहीं कि उसके बाद heat ज्यादा है, heat कम हो सकती है, temperature ज्यादा है उसके पास है। Heat कम है लेकिन उसका temperature ज्यादा है, ठीक है। When two bodies are placed in contact, अब देखिए डेफिनेशन तो हो गई पूरी आपकी, लेकिन चूंकि आप ग्रेजुएशन में हैं तो आपको थोड़ा डेफिनेशन को भाई जैसे कि what is your name, my name is Khushi, when I born then I was very खुश and my father has Khushi is the best name, then मामा का मतलब ऐसा एक्सप्लेन करो कि कम से कम एक पेज तक आपको बता दीजिए व्हाट इज योर नेम और उसके बारे में सब बताओ। तो यहाँ ये थोड़ी सी गड़बड़ है, लिखिए when two bodies are placed in contact the heat flows from the body at higher temperature, from the body at higher temperature to the body of lower temperature. Practically आप देख रहे हैं कि इसके बाद ज़्यादा temperature है लेकिन heat यहाँ से यहाँ ट्रांसफर कर रहा है, है ढाई सौ ग्राम। कभी आपने, अ, वो उसमें माइक्रोवेव नहीं, वो कौन होता है, इंडक्शन चूल्हे में चाय बनाई,
हाँ इंडक्शन हाँ।
चाय बनाई बहुत जल्दी बन जाती है, बहुत जल्दी ठंडी भी होती है। इंडक्शन में अगर आप चाय बनाते हैं तो चाय बन तो बहुत जल्दी जाएगी, लेकिन वो ठंडी भी उतनी जल्दी होगी, क्योंकि temperature, अगर आप गैस में बनाओगे तो गैस की चाय देर से बनेगी लेकिन वो ठंडी भी देर से होगी, क्योंकि इंडक्शन वाले में जो आपने चाय बनाई है, ठीक है, उसमें temperature आपने बढ़ा दिया, heat कम दिया आपने। एक कप चाय इंडक्शन बना रहे हो, एक कप गैस बना रहे हो, गैस ज़्यादा देर तक आपको जलानी पड़ी, इंडक्शन कम टाइम में ही बना दिया, तो इसका मतलब उसने temperature तो राइज किया लेकिन heat किसने ज़्यादा दी, गैस ने, ठीक है। तो क्या लिखा, at higher temperature to the body at lower temperature, दस दस temperature decides the direction of flow of heat energy. Temperature decides, temperature decides the direction of flow of heat energy from one body to another, from one body to another when they are placed, when they are placed in thermal contact. Contact कैसा होना चाहिए, थर्मल कॉन्टैक्ट हो, heat का ट्रांसफर हो सके, in thermal contact with each other, thermal contact with each other. समझ में आ गई बात? पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, the temperature of a body, the temperature of a body is the measure, the temperature of a body is the measure of the average kinetic energy, is the measure of the average kinetic energy of its molecules, of its molecules.
Greater the temperature means greater the kinetic energy of the molecules. Greater the temperature means greater the kinetic energy of the molecule. क्या मतलब हुआ? एक्चुअली में temperature, किसी बॉडी का temperature ज़्यादा है मतलब क्या हुआ? जब उसको heat दिया आपने, उसको गर्म किया, तो उसके मॉलिक्यूल का मोशन बढ़ गया, काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी का मेजरमेंट ही वो होता है जो कि आपको temperature के रूप में दिखता है। कैसे? हमने एक ग्लास दिया आपको, उसमें मॉलिक्यूल होंगे, ठीक है, हमने कहा पकड़ लिया, पकड़ लिया आपने। हमने उस ग्लास, ग्लास में बहुत गर्म कर दिया, उसको heat कर दिया, गैस चढ़ा के गर्म कर दिया, वो गर्म है बिल्कुल, हमने आपको छुआ छू पकड़ लो तो क्या करेंगे आप? जैसे पकड़ेंगे वैसे ही आप जल जाएंगे आप। क्यों? उसके अंदर क्या आ गया? नहीं, उसमें heat क्या आ गया? उसके अंदर कोई गैस भरी हुई है, माचिस जल रही है, क्या हो गया? ग्लास को गैस पे आपने रखा और गैस से हटा दिया तो उसके अंदर कुछ भर तो गया नहीं ना, तो आपने कुछ मिक्स कर दिया है, कुछ मिक्स कर दिया है और आपको छुआ दिया और हो गया। जब उसको गर्म किया ना तो जो गे-, जो ग्लास के मॉलिक्यूल थे बहुत तेज वाइब्रेट हो रहे हैं, तो इतनी बड़ी तेज हमारे हाथ में हिट कर रहे हैं, वो इतनी तेज हिट कर रहे हैं, तो ये हमको लग रहा है, हीटिंग जो लग रही है, इस वजह से हमको गर्म लग रहा है, ठीक है। जैसे चाय पी आपने, अब चाय का एग्जाम्पल ले लेते हैं कि हम लोग पीते हैं तो चाय का एग्जाम्पल लिया जाता है, ठीक है। चाय पी आपने तो एक तो होता है अपने जैसे ही आप गरम गरम चाय डालो जी मेरे जरा जल गए, क्यों? पानी तो है उसमें, पानी है ना, पानी है, चीनी है, चाय है, जो भी अर्क उसमें है, ठीक है, उस अर्क को ठंडा करके दे दिया जाए और गर्म करके दे दिया जाए, तो गर्म करने में क्या कर दिया उसमें, हम माचिस घुसेड़ दिए हैं, अंगारा रख दिए हैं, चैला रख दिए हैं। चैला जानते हो? चैला नहीं जानते हो, लकड़ी कोई चीज़ जला के रख दिए हैं। हमने जब उसको गर्म कर दिया तो उसके मॉलिक्यूल बहुत तेज वाइब्रेट हो रहे हैं, तो जब हमने जैसे मुंह में डाला वैसे वो इतनी तेज वो हिट करते हैं हमारी बॉडी से, वो heat जो, जो हीटिंग होती है वो हमको लगती है, ठीक, ये temperature होता है। तो temperature का मतलब होता है कि बॉडी की एवरेज काइनेटिक एनर्जी बढ़ा देता है, ठीक है। तो ये तो हो गया temperature क्या होता है। Heat के बारे में लिख लीजिएगा, heat is the form of energy, एक सब हेडिंग डाल दो heat. Heat is the form of energy, heat is the form of energy which is transferred, which is transferred from one body to another body, which is transferred from one body to another body due to temperature difference, due to temperature difference. और यूनिट ऑफ heat क्या होती है जो दी गई है, यूनिट ऑफ heat वो होती है कैलोरी।
क्यों कैलोरी दी गई भाई? देखो, कोई भी चलने वाली चीज, बहने वाली चीज को कैलोरी कहते हैं, ठीक है, बहने वाली चीज को हम कैलोरी कहते हैं। इसका मतलब ये नहीं किसी की नाक बह रही है तो कैलोरी बह रही है, मतलब बहने वाली चीज को कैलोरी कहा जाता है। यूनिट कैलोरी क्यों दी गई भाई? देखिए, हुआ यूँ कि हमने क्या किया, एक थर्मामीटर, एक, एक रॉड लिया लोहे का, ठीक है, एक लोहे का रॉड लिया, इस लोहे के रॉड को एक बर्तन के अंदर घुसेड़ दिया, ऐसे इस बर्तन के अंदर घुसेड़ दिया, और इस बर्तन में हमने आइस रख दी, बर्फ रख दी, ठीक है, और हमने यहाँ से क्या किया, इस रॉड को heat दिया, गर्म किया, ठीक है, इस रॉड को हमने heat दिया। अब क्या हुआ कि रॉड जब गर्म हुई तो ये वाला किनारा यहाँ से हटा और जाके वहाँ पर इसको heat दे, दे दिया। ऐसा होता है, जैसे आप ऐसे रॉड रखें, ये को गर्म करें, ये रॉड ऐसे घूमेगी, ऐसे जाके इसको गर्म कर देगी, फिर इधर आ जाएगी, ऐसा होता है। क्या हो जाएगा, heat ने यहाँ ट्रांसफर करना शुरू कर दिया। हमने क्या किया, यहाँ पर दो तीन थर्मामीटर लगा दिए। अब थर्मामीटर ऐसे नहीं बनते हैं कि हम बना ही नहीं पाते तो कैसे बनाएँ, ठीक है। अब ज़रा समझिएगा, जब इसको heat करते हैं तो मान लिया ये वाला एंड पचास डिग्री सेंटीग्रेड हो गया, ये चालीस हो गया, ये तीस हो गया, और ये heat यहाँ पहुँच गई, ठीक है, यानी इसका temperature राइज हो रहा है, यानी ये heat, ये रॉड गर्म हो रहा है, ये मेटल रॉड था, ये मेटल रॉड था, ये गर्म हो रहा था और ये बर्फ को पिघला रहा था। थोड़ी देर बाद हमने देखा कि इसका temperature सत्तर हो गया, इसका मान लिया साठ हो गया, इसका पचास हो गया, और ये मान लेते हैं दो किलो बर्फ जो है वो गल गई, ठीक। इसके बाद हम देखते हैं कि इसको गर, इसको हम गर्म करते जा रहे हैं, लेकिन इस temperature इसका राइज नहीं हो रहा है। इसको हम करते हैं stationary state, steady state, steady state पढ़ी होगी आपने। जब रॉड का कोई भी पार्ट heat को एब्जॉर्ब ना करे, जो heat दे वो बाहर चली जाए। नहीं समझे? आपने पढ़ा ना कि अगर किसी रॉड को गर्म करिए, ये एंड गर्म करिए तो ये गर्म, फिर ये गर्म, फिर ये गर्म, फिर ये गर्म, ठीक, इसका temperature बढ़ेगा, फिर इसका बढ़ेगा, फिर इसका बढ़ेगा, इसका बढ़ेगा, लेकिन जिधर से heat दोगे वो सबसे ज़्यादा temperature रहेगा उसका, पढ़ा है ना। थो-, थोड़ी देर बाद क्या होगा, इसका temperature कैसा हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा, लेकिन heat इसको दी जा रही है। अब क्या हुआ, थर्मामीटर तो फिक्स रीडिंग ले लिया, उसको कहते हैं स्टेडी स्टेट। क्या कहते हैं हम, स्टेडी स्टेट कहते हैं। अब जरा देखिए, हम heat लगातार देते जा रहे थे, लेकिन temperature इसका बढ़ नहीं रहा था, लेकिन बर्फ पिघल रही थी। दो किलो से तीन किलो पिघल गई, चार किलो पिघल गई। मतलब क्या हुआ, कोई चीज है जो बहते बहते गई है और वहाँ जाके चुपचाप इसको पिघला दिया। तो जो बहने वाली चीज थी वो कौन थी, heat. इसलिए जो बहने वाली चीज थी, इसलिए साइंटिस्ट ने इसका यूनिट क्या दिया, कैलोरी। ये थ्योरी नहीं आएगी लिखने के लिए, ना लिखना है आपको, ठीक है। लेकिन heat को चूँकि दो तरीके से हम राइज कर सकते हैं, ठीक है भाई, कहते हैं मारेंगे घसीट कंटा आपकी गाल लाल हो जाएगा, है? तो मतलब क्या होता है, गाल लाल करने के दो तरीके होते हैं। एक तो होता है गैस पे ऐसे रख देंगे दूर से, ठीक है, या थप्पड़ मार के कर देंगे, तो मैकेनिकल वर्क करके भी हम Heat बढ़ा सकते हैं भाई, हाथ को ऐसे गर्म रगड़ लीजिए तभी heat बढ़ेगी, ठीक है। मैं घर में कोई आया, अब आपको चाय बनानी है तो आपने एक मामा जैसे आए तो आप एक टी का पॉट ले लीजिए, बर्तन ले लीजिए, जग टाइप का बंद हो, उसमें चाय वाय सब डाल दीजिए, उसे पकड़ा दो मामा को, तो हिला को कस ऐसे ऐसे कस के हिलाते रहेंगे तो क्या होगा, गर्म हो जाएगा। कोते बोले जितना गर्म पीना उतना हिलाओ, सौ डिग्री कितना होता है हिलाते रहो, ठीक है। तो यानी कि वर्क करके भी heat आप क्रिएट कर सकते हैं। तो वन कैलोरी is equal to होता है four point one eight joule. तो ये कैलोरी और जूल में रिलेशन होता है। तो heat क्या होगी समझ में आ गया कि heat क्या होती है और temperature क्या होता है, ठीक है।